Hello everyone, welcome to unstoppable IAS Academy. उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग की तैयारी भी काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी धांसू तरीके से चल रही होगी। एवरीवन, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि एक बड़ी खबर आई है कि यूपीएससी जल्द जारी करेगा सिविल सेवा prelims परीक्षा के प्रवेश पत्र, चेक करें अपडेट। तो ये आज ही अपडेट आया है और ये अपडेट मैं दे रहा हूँ एक न्यूज़पेपर से और ये है जागरण न्यूज़पेपर, जिन्होंने अभी अपडेट दिया है, क्योंकि यूपीएससी ने अभी अपडेट कुछ इस तरीके से जारी किया है जो आप आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या है इस इस न्यूज़ में, इन तमाम मुद्दे के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं एवरीवन कि क्या है इस न्यूज़ में। तो यहाँ पे देखिए U P S C dot G O V dot in है और U P S C online dot N I C dot in है। यहाँ से आप admit Card डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन डाउनलोड करने से पहले आपको क्या-क्या चीज़ें करनी है वो चीज़ देखिए। admit Card में रोल नंबर, परीक्षा केंद्र और कोविड नाइन्टीन से संबंधित दिशा निर्देश दिया जाएगा, इसके बारे में बात किया जा रहा है। और साथ ही कहा जा रहा है कि यूपीएससी की ओर से आयोजित होने वाली सिविल सेवा परीक्षा के प्रवेश पत्र जल्द ही जारी होंगे। आयोग की तरफ से जारी शेड्यूल के अनुसार 10 अक्टूबर को प्रस्तावित इस परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र परीक्षा से तीन सप्ताह पहले जारी किया जाएगा। यहाँ देख लीजिए, तीन सप्ताह पहले आपका admit Card आना है, यानी कि 21 दिन पहले आपका admit Card आ जाएगा। एग्जामिनेशन 10 अक्टूबर को है तो 21 दिन पहले आपका admit Card आएगा। यही संभावना आप लेकर के चलिए, तकरीबन आपका 20 तारीख के आसपास आपको admit Card देखने को मिल जाएगा। यहीं पे यह भी कहा गया है कि यूपीएससी जल्द ही परीक्षा के लिए हॉल टिकट जारी कर सकता है। ऐसे में छात्र छात्राओं को सलाह दी जाती है कि यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा prelims परीक्षा के admit Card से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट चेक करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहें, ये दिया जा रहा है। लेकिन मैंने अभी वेबसाइट को विजिट किया है और तमाम मेरी जो भी unstoppable IAS Academy की टीम है वो तमाम जो भी टीम है वो आपका चेक करते रहती है अगेन एंड अगेन। तो आपको इतना ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो भी अपडेट आएगा सबसे पहले आपको unstoppable IAS Academy में मिल जाएगा। साथ ही यूपीएससी ने यह भी कहा है कि अगर किसी भी विद्यार्थी का या उम्मीदवार का, यहाँ पे देखिए, अगर किसी उम्मीदवार को परीक्षा शुरू होने से तीन सप्ताह पहले परीक्षा के लिए ई admit Card प्राप्त नहीं होता है तो उसे तुरंत आयोग से संपर्क करना चाहिए। या अगर तीन सप्ताह पहले अगर आपका admit Card नहीं आया है, आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको तुरंत ही आयोग से संपर्क कर लेना है। अब किस तरह से करना है वो दिशा निर्देश दिया जाएगा admit Card जैसे ही जारी होगा उससे पहले। तो यहाँ पे उन्हीं तमाम चीज़ों के बारे में बात किया जा रहा है कि तीन सप्ताह पहले आपका admit Card जारी होगा। साथ ही यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि परीक्षा तीन चरणों में होती है। यहाँ पे देखिए तीन चरणों में होती है, यहाँ पे prelims, मेंस, इंटरव्यू, तो ये सब आप जानते हैं। तो इसी चीज़ के लिए अपडेट था जो मैंने आपको बता दिया कि आपका तीन सप्ताह पहले admit Card आने वाला है और ये आप देख सकते हैं कि ऑथेंटिक सोर्स है और ये जागरण न्यूज़पेपर का ऑथेंटिक सोर्स है और ये आज और अभी तुरंत आया है, आप भी ऐप डाउनलोड कर करके देख सकते हैं। अगर आपने आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि लेटेस्ट खबरें, लेटेस्ट न्यूज़ सब कुछ आपको मिलता है unstoppable IAS Academy पे।
साथ ही अगर आप किसी तरह का कोई अपडेट देना चाहते हैं, किसी तरह का कोई आप अपडेट लेना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उसके पर वीडियो बनाने का पूरा फुल कोशिश करूंगा। साथ ही एक न्यूज़ और है आप लोगों के लिए, वो न्यूज़ ये है कि अगर अभी तक आपने कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन नहीं लिया है तो वैक्सीन ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपके जितने भी एग्जामिनेशन आने वाले हैं उन तमाम चीज़ों में इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर कोई और वीडियो चाहिए, किसी और टॉपिक पे चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। Thank you so much everyone, जय हिंद।